तो गाइस अब कहानी 2018 अक्टूबर में आ चुकी है, जहां यूजी और नोबारा एक मूवी देखने का प्लान बनाते हैं, पर मेगुमी बहुत ही ज्यादा थकने की वजह से वहां से चला जाता है। यूजी नोबारा को बताता है कि वो अर्थ वर्म 4 नाम की एक मूवी को देखने जा रहा है और वो नोबारा को भी अपने साथ चलने के लिए बोलता है, लेकिन नोबारा उसे साफ साफ मना कर देती है और यूजी से कहती है अरे भाई मैंने तो इसके पहले 2-3 पार्ट भी नहीं देखे, तो मेरे को सीधा 4 दिखाने लगा हुआ है। और यूजी अब उस पहले की मूवीज के बारे में नोबारा को रिकैप देने लगता है और उसे फिल्म का ट्रेलर भी दिखाता है, जिसमें एक पागल साइंटिस्ट एक लड़के को एक अर्थवॉर्म में बदल देता है और फिर उस केंचुए को एक लड़की से प्यार हो जाता है। पर नोबारा को ये कहानी बिल्कुल फालतू की लगती है और उससे कहती है अभी ये क्या देखते रहता तू, किस टाइप की मूवीज देख रहा है आजकल, मैं शॉपिंग करने जा रही हूँ, मुझे नहीं देखनी कोई मूवी वूवी। और वो दोनों वहां से अलग अलग डायरेक्शंस में जाने लगे हैं। और तभी वहां पर हम एक लड़की को भी देखते हैं जो कि दूर से यूजी को घूर रही थी। दूसरी तरफ हम टोडो और मेमे को उसे बुढ़े प्रिंसिपल के पास देखते हैं, जहां वो कुछ स्टूडेंट्स की रैंक को बढ़ाने की सिफारिश करने आए थे, जिनके नाम थे माकी, पांडा, मेगुमी, नोबारा और यूजी। वो लोग चाहते थे कि इनकी रैंक को बढ़ाकर फर्स्ट ग्रेड सॉर्सरर्स पर प्रमोट कर दिया जाए इन्हें। पर ये बुढ़ा उन्हें कहता है कि इन्हें किसी फर्स्ट ग्रेड वाले के साथ अभी कोई मिशन कंप्लीट करना होगा पहले, और मिशन के बाद उन्हें सेमी फर्स्ट ग्रेड बना दिया जाएगा और उसके बाद इन्हें अकेले में एक फर्स्ट ग्रेड मिशन को कंप्लीट करना होगा, फिर कहीं जाके मैं सोच सकता हूँ कि इन्हें प्रमोट कर दिया जाए। इसके बाद टोडो और मेमे टेबल टेनिस खेल रहे होते हैं और टोडो को पूरा यकीन था कि यूजी जल्द ही सारे मिशन कंप्लीट कर लेगा और फिर वो बेस्ट फ्रेंड्स दोनों साथ में ही मिशन पर जाया करेंगे और मैच जीत कर मेमे यहाँ से चली जाती है। इस तरफ नोबारा शॉपिंग करके लौट रही होती है, तभी उसके पीछे वही लड़की आ जाती है जो कि यूजी को घूर घूर कर देख रही थी सड़क की दूसरी साइड पर। और ये लड़की नोबारा के पास आकर उससे यूजी के बारे में पूछने लगती है। इस लड़की का नाम यूको है और ये यूजी के स्कूल में उसकी क्लास में पढ़ा करती थी, लेकिन उस टाइम ये काफी मोटी हुआ करती थी, पर टोक्यो आने के बाद ये काफी सुंदर हो गई थी। ये देखकर नोबारा काफी ज्यादा हैरान हो जाती है कि ये वही लड़की है, अबे इसे क्या हो गया भाई। दरअसल यूको यूजी को पसंद करती है, लेकिन उस टाइम पर उसमें इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि वो यूजी से उसका नंबर भी मांग। ये सुनकर नोबारा चौंक जाती है और वो यूजी को कॉल करके उसे वहां पर बुला लेती है और तभी मेगुमी वहां पर आ जाता है और नोबारा से पूछती है हाँ भी मेगुमी तू तो उसका बेस्ट फ्रेंड है ना, तो उसकी कोई बंदी वगैरह है क्या? पर मेगुमी उसे बताता है कि यूजी सिंगल है और उसके कमरे में एक मॉडल की फोटो भी टंगी हुई है, अगर उसकी बंदी होती तो वो मॉडल का पोस्टर उसके कमरे में कभी भी नहीं होता। अब यूकी मेगुमी से पूछती है कि क्या तुम्हें पता है कि यूजी को किस टाइप की लड़कियां पसंद है? मेगुमी उसे बताता है कि हाँ एक बार उसने मुझे बताया था उसे लंबी लड़कियां पसंद है। और ये सुनकर यूको और नोबारा दोनों खुश हो जाती हैं क्योंकि यूको काफी लंबी थी। अब नोबारा जल्दी से कॉल करके यूजी को भी वहां पर बुला लेती है, पर नोबारा को डर था कि क्या ये यूजी से पहचान भी पाएगा क्या, क्योंकि अब तो काफी टाइम हो गया था भाई ने और इसकी शक्ल भी काफी चेंज हो गई है पहले से। लेकिन हम देखते हैं कि यूजी जैसे ही वहां पर आता है वो यूको को पहचान लेता है। इसके बाद हम एक फ्लैशबैक को देखते हैं जिसमें यूजी के दोस्त उससे पूछ रहे थे हाँ भी कौन सी लड़की पसंद है तुझे हमारी क्लास में, सच सच बताइए। यूजी कहता है कि अगर मुझे किसी का नाम लेना हो तो वो यूको है क्योंकि उसकी हैंडराइटिंग काफी बढ़िया है। लेकिन उसके दोस्त उसकी ये बात सुनकर उसका मजाक उड़ाने लगते हैं क्योंकि यूको तो मोटी है। अबे तो क्या हो गया मोटी है तो। यूको बाहर से ये सब सुन रही थी और यूको यूजी को छोड़कर सभी लड़कों से हेट करती थी। लेकिन हम देखते हैं कि यूको अब भी यूजी को अपने दिल की बात नहीं बताती क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि यूजी उसके नए लुक्स को देखकर उसे पसंद करे। और कुछ देर तक उससे बातें करके यूको वहां से चली जाती है। अब मेगुमी बोलता है भाई क्या बनते हैं लोग, कम से कम नंबर तो एक्सचेंज कर लेते एक दूसरे का। लेकिन नोबारा बताती है ज्यादा तेज मत बन, यूको मुझे अपना नंबर दे चुकी है। और भाई हम देखते हैं कि ये नोबारा बहुत ज्यादा जेलस होती है यूजी से क्योंकि इस गधे जैसे लड़के को बंदी मिल गई पर उसे कोई बॉयफ्रेंड नहीं मिला अभी।
इसके बाद यूजी भी वहां पर आ जाता है और वो तीनों उसी फिल्म को देखने जाने लगते हैं, वही अर्थवॉर्म वाली फिल्म। लेकिन तभी इन्हें गोजो का कॉल आता है और गोजो इन्हें लॉरी उताहिमे नाम की एक लड़की के पास भेज देता है। लॉरी बताती है कि गोजो का शक सही था और उनके बीच में दो या दो से ज्यादा गद्दार छुपे हुए हैं जो कि दुश्मनों को सारी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। एक तो जरूर कोई हायर अप है जिसका अभी ये लोग कुछ नहीं बिगाड़ सकते, लेकिन दूसरा कोई स्टूडेंट है जो कि उस हायर अप को सारी इन्फॉर्मेशन लीक करता है और उसी को आज ये लोग पकड़ने वाले हैं। वो लड़की बताती है कि उस गद्दार का नाम मैकामारू है। दूसरी तरफ मीवा मैकामारू से मिलने जाती है। इधर लॉरी उन सब के साथ उसी जगह पर जाती है जहां मैकामारू का असली शरीर पड़ा होता है और मैकामारू का असली नाम कोकीची होता है और कोकीची की टेक्निक पपेट मैनिपुलेशन है और वो पूरे जापान में जितने भी पपेट्स हैं उन सभी को कंट्रोल करने की क्षमता रखता है और वो इन्फॉर्मेशन को लीक करने के लिए किसी मच्छर के साइज का पपेट भी यूज कर सकता है। अब ये सभी लोग कोकीची से फाइट करने के लिए पूरी तरह से रेडी थे, लेकिन जैसे ही वो दरवाजा खोलते हैं तो वो देखते हैं कि अंदर कोई भी नहीं होता और ये समझ जाते हैं कि कोकीची ने इन्हें गलत ठिकाना बताया था, जिससे इनका शक यकीन में बदल जाता है कि कोकीची ही वो गद्दार है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि कोकीची अपने असली ठिकाने पर होता है और उससे मिलने गेतो और महितो वहां पर आते हैं। असल में कोकीची ने इनके साथ एक बाइंडिंग वाउ ली थी कि वो इन्हें इन्फॉर्मेशन ला के देगा और बदले में माहितो इसकी बॉडी को हील कर देगा पूरी तरह से। और कोकीची की ये शर्त भी थी कि वो लोग क्योटो स्कूल के स्टूडेंट्स को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। अब माहितो कोकीची के पास जाता है और अपनी कर्स टेक्निक आइडल ट्रांसफिगरेशन से उसके शरीर को पूरी तरह से ठीक कर देता है और कोकीची अपने पूरे शरीर को महसूस करके बहुत ही ज्यादा खुश होता है। और क्योंकि अब इनकी डील पूरी हो गई थी तो माहितो कोकीची पर हमला करने लगता है, लेकिन कोकीची वहां पर ढेर सारे मैकामारुस को बुलाकर माहितो पर अटैक कर देता है। पर हम देखते हैं कि माहितो बहुत ही आसानी से इन सभी मैकामारुस को हरा देता है, लेकिन लड़ाई के बीच ही कोकीची वहां से भाग गया था और ये देखकर माहितो बहुत ही ज्यादा डिसअपॉइंट हो जाता है। लेकिन तभी उसके पैरों के नीचे से जमीन फटने लगती है और एक बहुत बड़ा धमाका होता है वहां पर और जमीन में से एक बहुत बड़ा अल्टीमेट मैकामारू बाहर निकलता है जो कि भाई बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रहा था। माहितो ये देखकर बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है और उस जायंट मैकामारू के अंदर हम देखते हैं कि कोकीची उसे कंट्रोल कर रहा होता है। कोकीची इसके सिर के अंदर बैठा था और वो देखता है कि गेतो ने आसपास एक कर्टन बना दिया था जिससे कोकीची का कनेक्शन बाहरी दुनिया से पूरी तरह से कट गया था। कोकीची को किसी भी तरह से गोजो के पास पहुंचना था ताकि वो इन्हें इस माहितो के शिबुया इंसिडेंट के बारे में बता सके, लेकिन इस कर्टन को तोड़ने से पहले इसे माहितो से निपटना पड़ेगा। कोकीची जानता था कि ये बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला, लेकिन फिर भी वो लड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार था और वो अपने पूरे 17 सालों की कर्स एनर्जी को यूज करता है। अब एक अल्ट्रा कैनन से माहितो पर निशाना लगाता है जिससे वहां पर एक बहुत बड़ा धमाका होता है। अब माहितो कोकीची की इस फॉर्म को देखकर बहुत ही ज्यादा सरप्राइज हो जाता है कि मतलब इतने टाइम से कोकीची इतने खतरनाक रोबोट को बना रहा था। अब कोकीची पहला अटैक करता है माहितो पर और वहां पर आग लग जाती है जिससे माहितो को हल्की फुल्की ही चोट लगती है और वो खुद को इजीली डिफेंड कर लेता है। पर हम देखते हैं कि माहितो बहुत ही ज्यादा कॉन्फिडेंट होता है और वो कहता है <laughs> बस यही है तुम्हारा प्लान, जब तक तुम्हारी कर्स एनर्जी खत्म ना हो जाए बस मुझ पर ऐसे ही हमला करते रहोगे, क्या फुद्दू प्लान है तुम्हारा। कोकीची का ये मूव एक्चुअली माहितो को ब्लफ करने के लिए था। कोकीची ये चाहता था कि माहितो को ऐसा लगे कि वो उसकी सोल को अटैक नहीं कर सकता ताकि माहितो फाइट में थोड़ा सा कैजुअल हो सके और मौका मिलते ही कोकीची अपना असली अटैक उस पर कर सके। और इसी के चलते कोकीची उस पर बैक टू बैक हमले करता है जिन्हें माहितो एफर्टलेसली डॉज कर रहा होता है। और इसके बाद कोकीची अपने 2 साल की कर्स एनर्जी को एक साथ यूज करता है और कोकिची माहितो पर अटैक करता है। और अब जैसे ही माहितो इस अटैक को डॉज करता है तो कोकिची उस पर अपने असली अटैक से अटैक करता है। कोकिची को इसी मोमेंट का इंतजार था। वो एक मैकेनिकल ट्यूब निकालता है, एक कैप्सूल जैसा दिखने वाला वेपन जो कि एक कर्स्ड एनर्जी से भरा हुआ वेपन था, और उस कैप्सूल से माहितो पर अटैक करता है और वो कैप्सूल सीधा जाकर माहितो की लेफ्ट आर्म पर लगता है और देखते ही देखते उसकी लेफ्ट आर्म एक गुब्बारे जैसी शेप में आकर फट जाती है। और तभी कोकिची माहितो पर एक जोरदार किक मारता है और उसे दूर जाकर गिरा देता है और इस अटैक से माहितो की सोल डिस्ट्रॉय हो जाती है। माहितो बहुत ही ज्यादा शॉक होता है कि आखिर ये हुआ कैसे। अब माहितो जानबूझकर कोकिची के सामने से उड़ता हुआ जाता है, पर ये माहितो वो ऐसा शो कर रहा था कि उसे कोई फर्क नहीं पड़ा उसके अटैक से, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। उस अटैक से माहितो को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा था और कोकिची इस चाल को पढ़ लेता है उसकी कि ये बस छलावा कर रहा है, किसे कोई फर्क नहीं पड़ा उस अटैक से। और इस टाइम पर गेतो भी बहुत ज्यादा सरप्राइज हो जाता है कोकिची से। कोकिची इतना ज्यादा पावरफुल है ये गेतो ने कभी सोचा नहीं था। और अब हम देखते हैं कि कोकिची अपनी 5 साल की कर्स एनर्जी को यूज करता है और माहितो पर बहुत खतरनाक अटैक करता है और ये देखकर माहितो बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है और सोचने लगता है ये अटैक मेरी सोल को डैमेज तो नहीं कर देगा या इस अटैक से ये कोई ब्लफ करने वाला है। माहितो इतना ज्यादा डरा हुआ और कंफ्यूज होता है कि इस अटैक से वो बस किसी तरह से बचने की कोशिश करता है। और मौका मिलते ही माहितो मेकामारू की वायर्स को काट देता है, जिससे कि उसका पूरा सिस्टम तबाह होने लगता है। उसके मेकामारू के अंदर एक सिस्टम एरर आ जाता है, लेकिन तब भी कोकिची बिल्कुल भी नहीं घबराता और मोटिवेट होता है और वो सोचता है कि अब फाइनली माहितो को खत्म करने के बाद मैं मीवा और अपने बाकी के दोस्तों के साथ मिलना चाहता हूँ। और तभी वो माहितो को एक जोरदार पंच मारता है और इसके बाद अपना दूसरा मैकेनिकल ट्यूब निकालकर उस पर अटैक करता है। लेकिन इससे पहले कि कोकिची का अटैक उसे टच कर पाता, माहितो अपना डोमेन एक्सपेंशन कर लेता है और माहितो अपनी आइडल ट्रांसफिगरेशन टेक्निक को यूज करता है, जिससे वो किसी को भी टच करके उसकी सोल तक को इफेक्ट कर सकता है। लेकिन जब भी कोई बंदा उसके डोमेन में होता है तो उसे उसे टच करने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि उसके डोमेन में होना उसकी हथेली में होने के बराबर है। और वो यही बात कोकिची को बताता है और बिना उसे टच किए ही मैकामारू को शट डाउन कर देता है। और मीनवाइल कोकिची अंदर बैठकर ये काउंट कर रहा होता है कि उसके पास अभी कितने मैकेनिकल ट्यूब्स पड़े हैं, जिसे वो चाहे तो अब भी माहितो पर अटैक कर सकता है। कैप्सूल ट्यूब्स में कोकिची ने सिंपल डोमेन टेक्निक को जोड़ा होता है। सिंपल डोमेन वही टेक्निक है जो कि मेकामारू की फ्रेंड मीवा भी यूज करती है। अब कोकिची को अपने डोमेन एक्सपेंशन में कैद करने के बाद माहितो बहुत ही ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाता है और वो कोकिची को कहता है, बच्चे अब तुम्हें कोई होप रखने की जरूरत नहीं है, तुम हार चुके हो। लेकिन तभी मैकामारू फिर से उठ जाता है और माहितो पर अटैक कर देता है, जिससे उसकी बॉडी के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं और उसका डोमेन ब्रेक हो जाता है। ये तो ये देखकर बहुत ज्यादा सरप्राइज हो जाता है। अब माहितो को मारने के बाद कोकिची बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और वो सोचता है कि अभी भी उसके पास 9 सालों की कर्स एनर्जी बची हुई है, जिससे कि वो अब गेतो को भी हरा सकता है। और वो गेतो पर अटैक करने ही वाला होता है कि तभी माहितो वहां पर आ जाता है और कोकिची पर एक सरप्राइज अटैक करके उसे बुरी तरह से डैमेज कर देता है। कोकिची माहितो को देखकर बहुत ज्यादा हैरान होता है और फिर उन दोनों में एक खतरनाक लड़ाई होती है, जिसमें फाइनली बेचारा कोकिची मर जाता है। अब फाइट के बाद गेतो माहितो को कहता है, तो मुझे लगता तुम्हारी ये फाइट बहुत ज्यादा रिस्की थी। और माहितो से कहता है, भाई मेरी बॉडी के टुकड़े उसके अटैक से नहीं हुए थे, बल्कि मैंने खुद ही अपने आप को ब्लास्ट किया था और अपने आप को टुकड़ों में डिवाइड कर लिया था ताकि कोकिची को लगे कि मैं मर चुका हूँ। इस फाइट में कोई रिस्क नहीं था, सब कुछ वैसा ही हुआ जैसा मैंने प्लान किया। और वैसे भी इस फाइट ने मुझे सिंपल डोमेन से डील करने के बारे में सिखा दिया है। और इसके बाद फाइनली 31 अक्टूबर 2018 की रात को शाम के 7 बजे शुरू होता है शिबुया इंसिडेंट।
और लगभग 400 मीटर के रेडियस पर फैली एक बाउंड्री क्रिएट की जाती है। सभी लोग हैलोवीन सेलिब्रेट कर रहे होते हैं और बहुत सारा क्राउड है वहां पर। लेकिन तभी अचानक से पूरी की पूरी भीड़ का ध्यान ऊपर फैल रही उस बाउंड्री पर जाता है और सब लोग हैरान हो जाते हैं कि यहाँ पे आखिर हो क्या रहा है। और तभी शिबुया मेट्रो स्टेशन पर खड़े वो सभी के सभी लोग अचानक से एक बेसमेंट में सक होने लगते हैं। और इतना ही नहीं, उस बाउंड्री के बाहर जो लोग थे वो उस बाउंड्री के अंदर नहीं आ पा रहे थे। रात तकरीबन 8 बजे शिबुया मेट्रो स्टेशन के बाहर एग्जिट पर इचीची को देखते हैं, जो कि टीम ननामी को बता रहा होता है कि ये जो बाउंड्री है वो सिर्फ ह्यूमंस को ट्रैप कर रही है, इंसान अंदर जा तो सकते हैं लेकिन बाहर नहीं आ सकते। लेकिन मेरे जैसे सुपरवाइजर्स और तुम्हारे जैसे जुजुत्सु सॉर्सर्स उस बाउंड्री के अंदर आ जा सकते हैं, लेकिन उस बाउंड्री के अंदर सभी सिग्नल्स ब्लॉक हैं। उस बाउंड्री के अंदर जाने के बाद हम लोग अपने बंदों से कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे। फिर अब उसी टाइम पर उस बाउंड्री या वेल के बाहर अकारी को देखते हैं, जो कि टीम जेनिन को इन्फॉर्मेशन देती है, जिसमें इंक्लूड है नाओबीतो जेनिन, माकी जेनिन और नोबारा। अकारी उन्हें बताती है कि ये वेल ट्रांसपेरेंट है, हम उसके अंदर और बाहर जा सकते हैं लेकिन इसे हम तोड़ नहीं सकते। और अब हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है, जिस भी बंदे ने इस वेल को क्रिएट किया है हम उसे ढूंढें और उसे ही मार दें। और सेम टाइम पर शिबुया स्टेशन साउथ एंट्रेंस पर हम पांडा और आत्सुया नाम के एक बंदे को देखते हैं। ये बंदा एक फर्स्ट ग्रेड सॉर्सर है और वो बोलता है कि इन सभी कांड के पीछे वही अपराधी होंगे जिन्होंने स्कूल में हमला किया था, और इन लोगों ने अब डिसाइड किया है कि गोजो ही उस कर्टन के अंदर जाएगा और सभी दुश्मनों को मारेगा और बाकी लोग उस कर्टन को चारों तरफ से घेर लेंगे ताकि अगर कोई दुश्मन गोजो से बचकर भागने की कोशिश करेगा तो ये लोग उसे पकड़ लेंगे। इसके बाद हम उस कर्टन के अंदर देखते हैं जहां पर लोग घबराए हुए थे बहुत ज्यादा और सातारू गोजो को अंदर भेजने की डिमांड कर रहे थे। इनके मोबाइल पर कोई भी सिग्नल भी नहीं आ रहा था। एक आदमी बोलता है कि उसने एक लोगों की भीड़ को स्टेशन के अंदर खिंचते हुए देखा था, वो लोग जरूर किसी बड़े खतरे में हैं। और तभी गोजो वहां पर आ जाता है और अब शिबुया मेन इवेंट शुरू हो चुका है। गोजो फिर यहाँ के हिकारी मॉल के अंदर जाता है जहाँ पर सबसे ज्यादा लोग फंसे हुए थे। अब गोजो जानता था कि यहाँ उसके लिए कोई पक्का जाल बिछाया गया है, लेकिन फिर भी उसे कोई चिंता नहीं थी क्योंकि भैया गोजो है, मजाक थोड़ी है कोई, सबसे ज्यादा पावरफुल है। अब गोजो मॉल की बेसमेंट की तरफ बढ़ने लगता है। दूसरी तरफ आयोवा सिमेट्री के अंदर यूजी मेमे के साथ होता है और यहाँ पर हम मेमे के छोटे भाई उई को भी देखते हैं जिसके हाथ में मेमे का एक बड़ा सा हथियार था। यूजी इस बात से बहुत ही ज्यादा परेशान था कि गोजो को वहाँ पर अकेले लड़ने के लिए क्यों भेजा गया, उन लोगों को भी तो जाना चाहिए था उसके साथ उसकी मदद करने। तभी उन्हें कॉल पर बताया जाता है कि शिबुया के अंदर एक और कर्टन को बिछाया गया है और अब इन लोगों को वहीं पर जाना है। यूजी भी वहां पर जाने के लिए पूरी तरह से रेडी था। इधर गोजो उड़ते हुए टोक्यो मेट्रिक स्टेशन पर पहुंच जाता है जहां उसका मुकाबला जोगो, हनामी और चोजो से होता है। गोजो जोगो से कहता है, हाँ भी पिछली बार की तरह भाग मत जाइयो, पूरा मुकाबला करके जाइयो मेरे से। जिस पर जोगो बोलता है, भागने की जरूरत तो अब तुम्हें पड़ेगी। हे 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 हे। इधर यूजी और मेमे को एक मैनेजर बताती है कि गोजो के एंटर करने के बाद उस प्लेटफॉर्म पर एक और कर्टन को बिछाया गया है जो कि बाकी सॉर्सर्स को अंदर जाने से रोकता है और जिस भी कर्स यूजर ने इस कर्टन को बनाया है वो इन दोनों के बीच में ही होगा कहीं। और साथ ही इन कर्टन्स के बीच में ढेर सारे ट्रांसफिगर्ड ह्यूमंस भी हैं वहां पर। और ये सुनकर यूजी समझ आता है कि माहितो भी यहीं पर है भाई, जिसने उसके दोस्त ज़ोंबी को मारा था और उसको एक ट्रांसफिगर्ड ह्यूमन में बदल दिया था कुछ दिन पहले ही। अब मैमे अपने कर्स्ड क्रोज को उस बेसमेंट के अंदर भेजती है ताकि वो अपनी कर्स्ड टेक्निक की हेल्प से उन क्रोज की आंखों के थ्रू सब कुछ देख पाए कि आखिर नीचे चल क्या रहा है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आधे रास्ते में ही उसके सभी क्रोज मर जाते हैं। वो स्टेशन का मैप निकालकर इतादोरी को समझाती है, जब अभी मैंने अपने क्रोज को नीचे भेजा था तो उन्हें बेसमेंट नंबर 1 और 2 के बीचों बीच मार दिया गया था, जिसका मतलब है कि वहां पर एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कर्स्ड यूजर मौजूद है जो कि वहां पर खड़ा है। लेकिन मुझे एक चीज समझ में नहीं आ रही अभी तक कि उन सभी लोगों को बेसमेंट नंबर 5 में बुलाने का क्या मकसद है, उन लोगों का क्यों बुला रहे हैं ऐसा। नीचे जाने के 7 एंट्रेंसेस है, तो मुझे लगता है हम लोगों को अलग अलग जाना चाहिए ताकि हम जल्दी से जल्दी पूरे एरिया को कवर करके सभी लोगों को बचाकर एग्जिट से बाहर निकाल पाए। और हाँ, अपनी जान बचाने पर ज्यादा फोकस करना। अब इतादोरी बेसमेंट नंबर 2 के अंदर जाने लगता है और वहां पर उसे एक ग्रास हॉपर दिखाई देता है जो कि एक इंसान को खा रहा होता है। वो ग्रास हॉपर उसे पूछता है, अरे क्या तुम जुजुत्सु सॉर्सरर हो? यूजी बहुत ही ज्यादा गुस्से में होता है और उसे पूछता है, बताओ मुझे वो पैच फेस्ड कर्स स्पिरिट कहाँ पर है, यहीं पर था ना वो अभी? वो ग्रास हॉपर सोचता है, अरे ये किसकी बात कर रहा है भाई? यूजी कहता है, अरे वो ही जिसकी पूरी बॉडी पर स्टिचेस लगे हुए हैं। ये सुनकर वो कहता है, मुझे पागल मत समझो, मैं बहुत ही ज्यादा क्लेवर हूँ। माहितो की बात कर रहे हो ना तुम? हाँ, माहितो नीचे बेसमेंट में है और मैं यहाँ पर वेल की प्रोटेक्शन कर रहा हूँ। और माहितो का नाम सुनकर यूजी को पूरी तरह से कंफर्म हो जाता है कि हो ना हो वो माहितो ही है जिसने यहाँ पर वेल बनाई है वो। और तभी उसे अचानक से गोजो की बात याद आती है कि बैरियर टेक्निक बहुत ही एडवांस्ड और मुश्किल है और कभी कभी तो बहुत ही हाईली स्किल्ड और एडवांस्ड लोग भी बैरियर बनाने में कामयाब नहीं हो पाते हैं। और अब यूजी को रियलाइज होता है कि बैरियर बनाना बिल्कुल भी आसान नहीं है और उस कर्स्ड स्पिरिट को देखकर तो उसे ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता है कि ये बैरियर बनाना इसके बस की बात है। और तभी उसकी नजर एक कील पर पड़ती है और यूजी सोचता है कि अभी इसने कहा था कि यहाँ पर ये इस वेल को प्रोटेक्ट कर रहा है, है ना, तो शायद इस नेल को उखाड़कर इस वेल को डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। वो कर्स्ड स्पिरिट तभी यूजी से कहता है, यार ये इंसानों का टेस्ट तो ट्रांसफिगर्ड होने के बाद बिल्कुल ही खराब हो जाता है, कितना चालाक हूं मैं। और तभी यूजी को गुस्सा आ जाता है और वो उसके मुंह पर एक जोरदार लात मार देता है और उसे कहता है, तुम कर्स्ड स्पिरिट्स को इंसानों को कमजोर समझना बंद करना होगा। इसके बाद हमें बताया जाता है कि कैसे ग्रास हॉपर्स प्लांट फाइबर से बनी हुई कोई भी चीज को खा जाते हैं। वो हर दिन अपने वजन जितना खाना खाते हैं और उनके खाना खाने की आवाज दिन रात गूंजती रहती है। वो एक हरी भरी जमीन को भी एक खंडर में बदलने की क्षमता रखते हैं और इन्हीं सब कारणों की वजह से इंसान उनसे इतनी ज्यादा नफरत करते हैं और इनसे डरते भी हैं। और इससे पैदा होता है ये ग्रास हॉपर कर्स्ड स्पिरिट। इसके बाद वो कर्स्ड स्पिरिट अपने दांतों से ही यूजी को काटने की कोशिश करता है, लेकिन यूजी उसके अटैक से बच जाता है और उसकी तेजी और उसके जबड़े की ताकत को देखकर यूजी बहुत ही ज्यादा इंप्रेस हो जाता है उससे। वो ग्रास हॉपर अपने पंखों की हेल्प से उड़ने लगता है और उसे मुक्के मारने की कोशिश करता है, लेकिन यूजी वापस से उसके सभी अटैक्स को डॉज कर लेता है। वो समझ आता है कि इस कर्स्ड स्पिरिट को कोई ट्रिक वगैरह नहीं आती है। वो ग्रास हॉपर उसे पूछता है, बताओ मुझे तुम चालाक हो या नहीं? मैं तो स्मार्ट यानी कि चतुर हूँ। यूजी से कहता है, तुम्हें एक बात बोलूं, स्मार्ट लोग कभी ये नहीं बोलते कि वो स्मार्ट है। और इसके बाद वो दोनों एक दूसरे के ऊपर मुक्कों की बारिश कर देते हैं। ग्रास हॉपर अपने चारों हाथों का इस्तेमाल कर रहा होता है, लेकिन इसके बावजूद वो बहुत बुरी तरह से मार खा रहा होता है यूजी से और वो यूजी से हार जाता है। और जैसे ही अब यूजी उसकी तरफ बढ़ता है, ग्रासहॉपर अपने मुंह से एक पॉइजन की पिचकारी छोड़ देता है, लेकिन यूजी उससे भी बच जाता है। जिसके बाद ग्रासहॉपर अपना हुक्म का इक्का इस्तेमाल करता है। ग्रासहॉपर्स जमीन के अंदर अंडे देते हैं और इसके लिए वो अपने पेट को 3 गुना ज्यादा लंबा करते हैं और इसी का इस्तेमाल करके वो कर्स्ड स्पिरिट उस पर हमला कर देता है। लेकिन यूजी उससे बचकर उसके शरीर के टुकड़े टुकड़े कर देता है और कहता है, तुमने इंसानों को खाया है और इसकी सजा सिर्फ मौत है। यूजी इतना ज्यादा पावरफुल था कि ग्रासहॉपर की कोई भी ट्रिक उस पर काम ही नहीं करती है। यूजी उस कील को तोड़ देता है जिससे कि वो बैरियर हट जाता है और 5th floor पर माहितो को पता चल जाता है कि ग्रासहॉपर मर चुका है और वो समझ आता है कि कोई ताकतवर इंसान यहाँ पर पहुंच चुका है। वो भी ऊपर जाकर लड़ना चाहता था, लेकिन उसको अपना काम पूरा करना था, इसलिए वो लोगों को ट्रेन में बिठाकर शिबुया स्टेशन की तरफ निकल पड़ता है। दूसरी तरफ वो तीनों 5th floor की तरफ बढ़ने लगते हैं माहितो को रोकने और मैमे यूजी से कहती है, यूजी मैं तुमसे बहुत ही इंप्रेस हूँ, मुझे लगा नहीं था कि तुम उस कर्स्ड स्पिरिट को इतनी जल्दी हरा दोगे। तुम तो अभी से मुझे एक फर्स्ट ग्रेड सॉर्सर लग रहे हो, मैंने आज तक किसी को भी बिना टेक्निक के जीते हुए नहीं देखा था। यूजी से कहता है, अरे वो तो एक सिंपल सा कर्स्ड स्पिरिट था, अगर वो माहितो होता तो मैं उसे नहीं हरा पाता। वो यूजी से कहता है, अबे ओ तेरी तारीफ की है मेरी दीदी ने, शुक्रिया बोलो ने। अब 5th floor पर पहुंचने के बाद उन्हें वहां पर एक इंसान बैठी हुई दिखती है जिसकी आंखें खुली की खुली होती हैं। ऐसा लग रहा होता है कि उसने कोई भूत देख लिया होता है। और इसके बाद हम गोजो को देखते हैं और हानामी पेड़ों की डालियों का इस्तेमाल करके बाहर जाने के सभी रास्तों को बंद कर देता है, जिसे देखकर गोजो से कहता है, अरे नहीं नहीं, इन सब की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं वैसे भी कहीं नहीं भागने वाला। मेरा मतलब है कि अगर मैं भाग गया तो तुम सभी लोगों को मार दोगे, सही कह रहा हूँ ना मैं? प्लेटफॉर्म के दरवाजों को खोल देता है जिसकी वजह से बहुत सारे लोग ट्रेन की पटरियों पर आकर गिर जाते हैं और जोगो हंसते हुए बोलता है, <laughs> तुम चाहे भागो या ना भागो, हम इन सभी को मार डालेंगे। हम एक फ्लैशबैक देखते हैं जहाँ गेतो ने उनको बताया था कि गोजो अपनी ताकतों का इस्तेमाल सबसे ज्यादा तभी कर पाता है जब वो अकेला होता है और इंसान या बाकी जुजुत्सु सॉर्सरर्स उसके लिए बस एक रुकावट है और उन्हें इसी चीज का फायदा उठाकर उसे हराना होगा। गोजो से कहता है, अच्छा तो अब मैं समझा, इन्होंने पेड़ की डालियों से रास्ता रोका ताकि मुझे पता न चले कि दूसरी तरफ कोई इंसान है या नहीं, और अगर मैंने इन पर अटैक करने की कोशिश की तो आम इंसानों को चोट लग सकती है। इसके बाद जोगो और हनामी इंसानों को मारते हुए गोजो की तरफ बढ़ते हैं और चोजो ब्लड मैनिपुलेशन टेक्निक को यूज करता हुआ उस पर हमला करता है, लेकिन गोजो की इन्फिनिटी टेक्निक उसे रोक लेती है और उसे छू तक नहीं पाती। गेटो समझाता है आसपास इतने सारे इंसान होने की वजह से गोजो कर्स्ड टेक्निक ब्लू और रेड दोनों का ही इस्तेमाल नहीं कर सकता क्योंकि उससे बहुत ही तेज धमाका होता है वहां पर। अगर उसने ऐसा किया तो उसके आसपास खड़े सभी लोगों का मरना पूरी तरह से निश्चित है, इसलिए वो अपना पूरा ध्यान डिफेंस पर रखेगा। और अब गोजो और हनामी उस पर मुक्का मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उनकी इन्फिनिटी उन्हें अपने नजदीक नहीं आने देती और तभी वो दोनों डोमेन एम्पलीफिकेशन का इस्तेमाल करते हैं जो कि मेकामारू के सिंपल डोमेन की तरह काम करता है, यानी कि वो किसी भी कर्स्ड टेक्निक को मिटा सकते हैं। इस टेक्निक की वजह से गोजो की इन्फिनिटी शील्ड टूटने लगती है अब, पर वो वक्त रहते वहां से भाग जाता है और वो दोनों एक दूसरे से टकरा जाते हैं। गोजो बोलता है, सब समझ आ रहा है मुझे बेटा, तुम किसी कर्स्ड यूजर के साथ मिले हुए हो, उसी ने तुम्हें ये कर्स्ड टेक्निक भी सिखाई है। गेटो उन्हें ये भी बताता है कि गोजो अपने इन्फिनाइट डोमेन का भी इस्तेमाल नहीं कर सकता क्योंकि उसका डोमेन बहुत ही ज्यादा बड़ा है और उसके डोमेन से सिर्फ वही लोग बच सकते हैं जिन्हें वो छूता है, और वो दोनों भी अपने डोमेन का इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि अगर उनके डोमेन की वजह से बहुत सारे मासूम लोगों की जान गई तो गोजो भी मजबूरी में अपने डोमेन का इस्तेमाल करना शुरू कर देगा और अगर ऐसा हुआ तो उनका हारना पूरी तरह से निश्चित है। उन तीनों को बस किसी तरह से गोजो को रोक कर रखना है 20 मिनट के लिए, जिसके बाद गेतो प्रिजन रेल्म के साथ वहां पर पहुंच जाएगा और गोजो को कैद कर लेगा। जुगो पास में खड़े एक इंसान को मार देता है और गोजो को बोलता है, मैंने तुम्हें कहा था कि भागना मत, लगता है तुम्हें बात समझ नहीं आती। इसके जवाब में गोजो से कहता है, सच बताऊं तो मैं हैरान हूं भाई कि तुम मुझे इस बकवास से प्लान से हरा सकते हो अपने, लगता है तुम्हें मौत के घाट उतारना ही पड़ेगा। हनामी की तरफ उंगली करते हुए गोजो कहता है, ये हमारी तीसरी मुलाकात है और तुम अब भी मुझे अंडर एस्टिमेट कर रहे हो, तो मैं सबसे पहले बेटा तेरे को ही मारने वाला हूँ अब। और ऐसा बोल के गोजो उनके सामने आकर खड़ा हो जाता है। वो दोनों एक साथ उस पर हमला करते हैं और इसके जवाब में गोजो गोजो का हाथ पकड़कर उसे उखाड़ देता है और हनामी को लात मारकर दूर फेंक देता है। हनामी समझ जाता है कि गोजो सिर्फ उसका ध्यान भटकाने के लिए उसे धमकी दे रहा था, अभी उसका असली टारगेट तो जोगो है। और अब गोजो जोगो को पकड़कर दीवार की तरफ फेंक देता है, जिसे देखकर हनामी मन में सोचता है, इसने अपनी इन्फिनिटी का इस्तेमाल करना बंद कर दिया है और ऊपर से अब ये सिर्फ क्लोज कॉम्बैट कर रहा है, जिसका मतलब है अब हमें इंसानों के बीच में छिपने की जरूरत नहीं है। यही सही मौका है अपनी टेक्निक को यूज करने का। हनामी अपनी टेक्निक को इस्तेमाल करने के लिए डोमेन एम्पलीफिकेशन को डीएक्टिवेट कर देता है और बहुत सारी पेड़ की डालियों से उस पर हमला करता है। पर हमें पता चलता है कि ये गोजो की एक चाल थी और जोगो चिल्लाकर हनामी को बोलता है, अबे बेवकूफ, डोमेन एम्पलीफिकेशन को एक्टिवेट करो जल्दी, पागल हो क्या तुम? लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। गोजो बिजली की तेजी से हनामी के पास पहुंचता है और उसकी आंखें पकड़कर हंसते हुए बोलता है, <laughs> यही चीज तो तुम्हारी कमजोरी है। और ये बोलकर वो उसकी आंखें निकाल लेता है। जोगो मन में बोलता है, मैं अभी तक जिंदा हूँ क्योंकि मैंने अभी तक अपना डोमेन एम्पलीफिकेशन डीएक्टिवेट नहीं किया हुआ। लेकिन हैरानी की बात है, इतनी कम कर्स एनर्जी के साथ भी मार्शल आर्ट्स के दम पर ये हमारी बैंड बजा रहा है। गोजो सातारो, तुम सच में बहुत ही ज्यादा ताकतवर हो, क्या ऐसी कोई भी चीज है जो तुम नहीं कर सकते हो? चोजो अपनी ब्लड मैनिपुलेशन टेक्निक की हेल्प से गोजो पर हमला करता है, लेकिन उसकी इन्फिनिटी आसानी से इस अटैक को रोक लेती है। गोजो मन में कहता है, ये कर्स्ड स्पिरिट तो नहीं लग रहा, मैं यकीन से कह सकता हूँ ये डेथ प्रिंटिंग से जन्म लिया हुआ आधा इंसान और आधा कर्स है, इससे तो मैं बाद में निपटता हूँ। इसके बाद हनामी और जोगो अपनी डोमेन एम्पलीफिकेशन से गोजो पर हमला करते हैं, लेकिन हनामी अब काफी कमजोर हो चुका था। ये देखकर गोजो हंसते हुए कहता है, <laughs> तुम मेरी इन्फिनिटी को जितना तोड़ने की कोशिश करोगे मैं उतनी ही ज्यादा अपनी ताकत बढ़ाता रहूंगा। मुझे नहीं लगता ये हरी पत्ती मेरी इस ताकत को रोक सकता है। गोजो हनामी की तरफ मुड़ता है और अपनी इन्फिनिटी को बड़ा कर कर उसे दीवार से चिपका देता है हनामी की जान बचाने के लिए। जोगो उसका ध्यान भटकाने की कोशिश करता है, लेकिन गोजो उसकी तरफ देखता भी नहीं है और अपनी इन्फिनिटी को बढ़ाते हुए हनामी की तरफ बढ़ता है और उसके शरीर को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देता है और बोलता है, अब तुम्हारी बारी। इसके बाद हम एक फ्लैशबैक को देखते हैं जहां गेतो उन सभी को समझाता है कि प्रिजन रेल्म एक जीता जागता बैरियर है जो कि इस दुनिया में किसी भी चीज को कैद कर सकता है, लेकिन इसे एक्टिवेट करने के लिए कुछ कंडीशंस हैं। गोजो को कैद करने के लिए उन्हें इस बैरियर के 4 मीटर के रेडियस के अंदर 1 मिनट तक रहना होगा। ये सुनकर जोगो गुस्से में कहता है, मैं तुझे जिंदा जला दूंगा, क्या तू हमें गोजो के हाथों मरवाना चाहता है सबको। हजार इंसानों की बलि चढ़ाकर भी हम उस मॉन्स्टर को नहीं हरा सकते कभी भी, ये नामुमकिन है। इसके बाद हम वापस प्रेजेंट में आ जाते हैं, जहां जोगो उससे डरकर भागने लगता है और ध्यान भटकाने के लिए कुछ इंसानों को उसकी तरफ फेंकता है, लेकिन गोजो अपनी इन्फिनिटी से उनको रोक लेता है। जोगो का प्लान था उसे मारकर भागते रहना और उसका ध्यान भटकाने के लिए लोगों को उसकी तरफ फेंकता रहता है, लेकिन उसकी एक भी स्ट्रेटेजी काम नहीं करती। जिसके बाद वो चिल्लाकर चोजो से कहता है, बेवकूफ, अगर तूने मेरी मदद नहीं की तो मैं खुद आकर तुझे जान से मार डालूंगा। ये सुनकर चोजो गोजो पर अपनी ब्लड मैनिपुलेशन टेक्निक से हमला करता है, लेकिन उसकी इन्फिनिटी शील्ड इसे भी आसानी से रोक लेती है। गोजो मन में बोलता है, जो लोग कर्स्ड स्पिरिट को नहीं देख सकते वो मुझसे दूरी बना रहे हैं। अगर मेरे आसपास ऐसे ही जगह बनती रही तो जोगो को पकड़ना बहुत ही आसान हो जाएगा। लेकिन उसे पता चल चुका है कि मैं नजदीक आकर उन्हें मारने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर उसने चोजो के साथ मिलकर दूर से हमला किया तो बहुत लोगों की जानें जा सकती हैं इससे। मैं सबको तो नहीं बचा सकता, लेकिन वादा करता हूँ मैं उन दोनों को जान से मार कर रहूंगा। दूसरी तरफ जोगो बहुत ही ज्यादा टेंशन में आ जाता है और मन में बोलता है, अरे कितना टाइम लगेगा, 20 मिनट तो हो चुके हैं कब के, ये तो पहुंचा क्यों नहीं अभी तक। और हम देखते हैं कि दूर से गेतो ये सब देख रहा होता है और बोलता है, अभी सही टाइम नहीं आया है। गोजो अब भी ठंडे दिमाग से काम ले रहा है, उसे अभी थोड़ा और थकाना है। सीन शिफ्ट होता है मैजी स्टेशन पर, जहां वो लड़की यूजी से कहती है, सारे ट्रांसफिगर्ड ह्यूमंस ट्रेन में बैठकर मेट्रो स्टेशन की तरफ गए हैं। और इतना बोलकर वो लड़की एक ट्रांसफिगर्ड ह्यूमन में बदल जाती है और ये देखकर यूजी समझ जाता है कि माहितो उन ट्रांसफिगर्ड ह्यूमंस का इस्तेमाल करके गोजो को हराने की कोशिश करेगा। सीन शिफ्ट होता है शिबुया मेट्रो स्टेशन पर, जहां ट्रांसफिगर्ड ह्यूमन से भरी हुई स्टेशन की एक ट्रेन पहुंच जाती है वहां पर, और उस ट्रेन में मौजूद सभी ट्रांसफिगर्ड ह्यूमंस नॉर्मल इंसानों को मारना शुरू कर देते हैं। और उस ट्रेन से माहितो बाहर निकलकर जोगो को बोलता है, हाँ लोगों के चेहरे पर ये डर देखकर कितना सुकून मिलता है यार, सच में हम कुछ इंसानों को जिंदा रखेंगे ताकि बाद में उनका शिकार कर सके। जोगो से बोलता है, हनामी मर चुका है। और अब हनामी की मौत को सुनकर माहितो हैरान रह जाता है और उन मॉन्स्टर्स की वजह से सब लोग इधर उधर भागना शुरू कर देते हैं। और इस भीड़ का फायदा उठाकर माहितो एक सांप जैसे ट्रांसफिगर्ड ह्यूमन पर सवार होकर गोजो पर हमला करने के लिए बढ़ता है आगे, लेकिन उसकी इन्फिनिटी अटैक को रोक लेती है। गोजो से मुक्का मारने की कोशिश करता है, लेकिन वो हवा में उड़कर उससे बच जाता है और गोजो को बोलता है, तुझे इंसानों के बारे में एक घटिया चीज बताऊं क्या, उनकी आबादी बहुत ज्यादा होती है। और तभी हनामी की बनाई हुई पेड़ की डालियां टूट जाती हैं और चौथे फ्लोर पर खड़े हुए सभी इंसान नीचे गिरने लगते हैं। ये देखकर गोजो बहुत ज्यादा टेंशन में आ जाता है। तभी माहितो और चोजो अपनी अपनी टेक्निक का इस्तेमाल करके आसपास खड़े सभी लोगों को जान से मारने लगते हैं। ऊपर से जोगो भी उस पर हमला कर देता है, लेकिन गोजो उसका हाथ पकड़ लेता है और अपनी जान बचाने के लिए जोगो खुद ही अपने हाथ को उखाड़ लेता है। और अब गोजो को इतना परेशान देखकर माहितो कहता है, ये यूजी की तरह तो बिल्कुल भी नहीं है, हमें जान से मारने के लिए ये तो कुछ इंसानों की बलि तक दे सकता है, लेकिन यहाँ पर मौजूद इंसानों की तादाद अगर बढ़ गई तो गोजो भी कोई कदम उठाने से पहले 10 बार सोचेगा। अगर गोजो को इन्हें अब हराना है तो उसे अपनी डोमेन एक्सपेंशन टेक्निक का इस्तेमाल करना ही होगा, लेकिन ऐसा करने से यहाँ पर मौजूद सभी लोग मर जाएंगे। तो क्या लगता है आपको, क्या करेगा ये गोजो अब? सबके मन में यही सवाल था। और तभी गोजो वो करता है जिसकी किसी को भी उम्मीद नहीं थी। गोजो इस्तेमाल करता है अपनी डोमेन एक्सपेंशन इन्फिनिटी वॉइड को, वो भी सिर्फ 0.2 सेकंड्स के लिए। उसके लिए ये एक बहुत बड़ा रिस्क था। उसने अंदाजे से 0.2 सेकंड्स चूज किया था। उसको लगता है कि वो इतने सेकंड के लिए बिना लोगों को मारे डोमेन में सुरक्षित रख सकता है। उस 0.2 सेकंड में आधे साल की जानकारी सभी इंसानों के दिमाग में जा चुकी थी, जिससे सभी लोग खड़े खड़े ही बेहोश हो जाते हैं इतनी सारी इंफॉर्मेशन ओवरलोड होने की वजह से। और गोजो ने 300 सेकंड्स के अंदर अंदर ही 1000 से ज्यादा मॉन्स्टर्स को मार गिराया, लेकिन इसकी वजह से वो बहुत ज्यादा थक चुका था अब। और इसी का फायदा उठाकर गेतो वहां पर आ जाता है और प्रिजनर रेल्म का गेट खोल देता है और एक बड़ी सी आंख उसे घूरने लगती है। एक झलक में ही गोजो समझ जाता है कि वो आंख बहुत ही ज्यादा खतरनाक है और भागने के लिए वो जैसे ही पीछे मुड़ने लगता है, गेतो कहता है हेलो कैसे हो गोजो। और उसे देखकर गोजो मन में सोचता है क्या ये नकली गेटो है, क्या ये कोई ट्रांसफिगरेशन टेक्निक है? नहीं, ये ऐसा नहीं हो सकता, ये तो असली गेटो है। और गोजो एक मिनट तक अपनी सभी पुरानी मेमोरीज को याद करता रहता है, जिसके बाद वो प्रिजनर रेल्म उसे बंदी बना लेता है। गेटो से बोलता है अरे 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 गोजो, लड़ाई के दौरान तुम्हारा ध्यान कहीं और नहीं होना चाहिए। गोजो मन में सोचता है मैं अपने शरीर को हिला तक नहीं पा रहा हूँ और ना ही किसी कर्स एनर्जी को महसूस कर पा रहा हूँ, क्या मैं हार गया, यही मेरा अंत है? और गोजो गेटो से पूछता है तुम कौन हो? गेटो से कहता है अरे मैं गेटो हूँ, तुम्हारा दोस्त, पहचाना नहीं मुझे? गोजो कहता है मेरी आंखें बता रही हैं कि तुम गेटो हो, लेकिन मेरी आत्मा इस बात को मानने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है, बताओ मुझे कौन हो तुम? और अब गेटो अपने दिमाग को खोल देता है और हंसते हुए बोलता है <laughs> तुम्हें कैसे पता चला? मेरा नाम केंजाकू है और मेरे पास एक ऐसी कर्स्ड टेक्निक है जिससे मैं अपने दिमाग को डालकर किसी भी इंसान के ऊपर कब्जा कर सकता हूँ और शरीर के साथ साथ मैं उनकी कर्स्ड टेक्निक का भी मालिक बन जाता हूँ। मुझे शरीर की बहुत ज्यादा नीड थी और तुमने मेरा काम और भी ज्यादा आसान कर दिया, क्योंकि उस दिन तुमने शोको को मना कर दिया था गेटो के शरीर को तबाह करने से। सही कह रहा हूँ ना मैं? लेकिन तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, मैं तुम्हें आजाद कर दूंगा कुछ 200 या शायद 2000 सालों में। तुम बहुत ज्यादा ताकतवर हो और मैं तुम्हें मेरे फ्यूचर प्लान्स को तबाह नहीं करने दे सकता। जवाब में गोजो हंसते हुए कहता है क्या तुम भूल गए यूटो ने गेतो की क्या हालत की थी उस दिन? गेटो कहता है हाँ मुझे याद है, लेकिन वो लड़का मुझे तुम जितना ताकतवर नहीं लगता, उसकी पावर उस कर्स्ड स्पिरिट से आती है। गाइस यहाँ पर वही यूटा नाम के लड़के की बात चल रही होती है जिस पर शिकी नाम की एक कर्स्ड स्पिरिट ने कब्जा कर रखा होता है। खैर गेतो से कहता है चलो वो तुम्हारी जगह तो कभी भी नहीं ले सकता भाई, चलो गुड नाइट सातारा गोजो, हम नई दुनिया में फिर से मिलेंगे शायद। अब इसके बाद हम यूजी को देखते हैं और मैकामारू अपने कम्युनिकेशन डिवाइस से बोलता है ध्यान से सुनो मेरी बात, लेकिन एक ही बार में समझ आना, हमारे पास टाइम नहीं है। गोजो प्रिजनर रेल्म में पूरी तरह से सील हो चुका है और ये सुनकर यूजी बुरी तरह से घबरा जाता है। अब गोजो गेतो की आत्मा से बात करते हुए कहता है गेतो तुम्हारे जागने का टाइम हो गया है, कब तक तुम इन लोगों के इशारों पर नाचते रहोगे? और ये सुनकर अचानक से ही गेतो का हाथ कंजाकू का गला घोटने की कोशिश करता है। दूसरी तरफ माहितो को भी होश आ जाता है और कंजाकू उसे हंसते हुए कहता है <laughs> माहितो तुमने तो मुझे कहा था कि मरने के बाद आत्मा शरीर को छोड़कर चली जाती है, लेकिन मैं अब भी मानता हूँ कि असली वाला गेतो और मैं एक साथ ही रहते हैं, अभी भी हम दोनों को अलग नहीं किया जा सकता। गोजो उन दोनों की बातों से पक चुका था और उन्हें बोलता है अरे भाई जो करना है जल्दी करो, मुझे इन कपड़ों में बहुत गर्मी लग रही है, सच्ची कह रहा हूँ। केंजाकू कहता है भाई गोजो तेरे को इस हालत में देखकर तो मुझे सच में बहुत मजा आ रहा है, लेकिन तुम सही हो, हम भी कोई मुसीबत नहीं चाहते भाई, क्योंकि अगर कुछ गड़बड़ हुई तो हमारी बैंड बज जाएगी। और ये बोलकर वो प्रिजन रेल्म का गेट बंद कर देता है और गोजो उस प्रिजन रेल्म के अंदर सील हो जाता है। किंजाकू माहितो को समझाता है कि इस प्रिजन रेल्म के अंदर सिर्फ एक ही इंसान को कैद किया जा सकता है और जब तक वो इंसान खुद की जान नहीं ले लेता हम इसे वापस से इस्तेमाल नहीं कर सकते। दूसरी तरफ मैमे को मेकामारू की कही हुई किसी भी बात पर यकीन नहीं होता और मेकामारू से कहता है, मेरा तुमसे यहाँ पर बात करना ही सबसे बड़ा सबूत है। 19 अक्टूबर को माहितो नाम के एक बंदे ने मुझे जान से मार दिया था। मेरा ये कम्युनिकेशन डिवाइस तुमसे बात करने का सिर्फ एक जरिया है। मैंने इसे 3 जगह पर लगा कर रखा था और उसमें से एक अब तुम्हारे पास है। तुम दोनों पर किसी को भी शक नहीं है। और ये यूजी तो कुछ ही महीने पहले ही जुजुत्सु हाई में शामिल हुआ है। और मैमे अगर मैं तुम्हारी बात करूं तो तुम अपनी बर्ड मैनिपुलेशन टेक्निक की हेल्प से सिटी में चोरी छिपे नजर रख सकती थी और दुश्मनों को खबर दे सकती थी, लेकिन तुम हमारी हेल्प कर रही हो, इससे साबित होता है कि तुम दुश्मनों के साथ नहीं मिली हुई हो। ये सुनकर मैमे बोलती है, ऐसा भी तो हो सकता है कि मैं बस तुम लोगों का साथ देने का नाटक कर रही हूँ। मेकामारू कहता है, अच्छा अगर ऐसा है तो फिर वो कर्स यूजर तुम्हें जान से मारने के लिए आगे क्यों बढ़ रहे हैं? मेकामारू कहता है, शिबुया में सिचुएशन चेंज हो चुकी है, दुश्मन के बिछाए हुए बैरियर्स हमसे बहुत ही ज्यादा पावरफुल हैं। फिलहाल यहाँ पर 4 बैरियर्स हैं। बैरियर ए में नॉर्मल ह्यूमंस फंसे हुए हैं, बैरियर बी में गोजो सतारो फंसा हुआ है प्रिजनर रेल्म के अंदर, बैरियर सी जुजुत्सु सॉर्सरर्स को अंदर आने से रोकता है और आखिरी बैरियर भी पहले वाले की तरह ही है जो कि इंसानों को बाहर जाने से रोक रहा है। और ऊपर से मोबाइल फोन्स इन बैरियर्स के अंदर काम नहीं करते, यानी कि जिसका मतलब है तुम अपने सुपरवाइजर से भी बात नहीं कर सकते और इसीलिए तुम लोगों को मेरी बातें माननी ही होंगी। मेरे पास टाइम नहीं है, ये कम्युनिकेशन डिवाइस कभी भी बंद हो सकता है। यूजी तुम जल्दी से शिबुया सिटी जाओ और बाकी के सॉर्सरर्स को बताओ कि गोजो हार चुका है और सभी लोग अपना ध्यान गोजो को बचाने में लगाएं। और मैं तुम यूजी के लिए रास्ता बनाओ और सभी कर्स यूजर को मारकर इस जगह पर नजर रखो, क्योंकि हमें दुश्मनों के अगले प्लान के बारे में कुछ नहीं पता अभी तक। और उई उई तुम अपनी बहन के साथ रहो, अगर गोजो गायब हो गया तो कर्स्ड स्पिरिट और इंसानों के बीच का जो बैलेंस था वो पूरी तरह से बिगड़ जाएगा। मुझे माफ कर देना, लेकिन इस मिशन के लिए तुम सभी को अपनी जान को जोखिम में डालना होगा। अब सब तुम्हारे ही हाथ में है। और तभी एक कर्स्ड स्पिरिट वहां पर पहुंच जाता है और इसी के साथ गोजो सतारो को बचाने का मिशन शुरू हो जाता है। दूसरी तरफ जोगो और चोजो को भी होश आ जाता है और अब गेटो जैसे ही उन्हें अगले प्लान के बारे में अपना बताने वाला होता है, उसके हाथ में रखा हुआ वो प्रिजनर रेल्म इतना भारी हो जाता है कि वो जमीन में एक बहुत बड़ा छेद कर देता है। ये देखकर सभी लोग हक्के बक्के रह जाते हैं। प्रिजनर रेल्म की आंखों से आंसू आने लगते हैं और अंदर बैठकर गोजो अपने आप से कहता है, लगता है टाइम यहाँ पर रुक चुका है, मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी, लेकिन मुझे चिंता करने की जरूरत नहीं है भाई, मुझे मेरे दोस्तों पर पूरा यकीन है। अब इसके बाद हम उन तीनों को देखते हैं जो कि उस बैरियर के बाहर वेट कर रहे होते हैं और वो लोग अपने अगले प्लान के बारे में डिस्कस कर रहे होते हैं। तीनों टीम उस बैरियर के अंदर जाने के लिए तैयार हो जाती है। टीम ननामी के लिए सबसे बड़ी चिंता थी वो बैरियर जो किसी भी जुजुत्सु सॉर्सरर को गोजो के पास जाने से रोक रहा है और ऊपर से गोजो को 1 घंटा हो चुका था उस बैरियर के अंदर गए हुए और अभी तक उसकी कोई खबर नहीं होती। इसके बाद हम उसी असिस्टेंट मैनेजर को देखते हैं जो कि फोन में बात कर रहा होता है कि तभी एक कर्स्ड यूजर उस पर तलवार से हमला कर देती है और उसे जान से मार देती है और एक और लड़की वहां पर आकर उसे बाकी के सुपरवाइजर्स को मारने का भी ऑर्डर दे देती है। अब इसके बाद हम शिबुया मेट्रो स्टेशन पर देखते हैं जहां पर कोकिची अपने मेकामारू डिवाइस की हेल्प से उनकी सारी बातें रिकॉर्ड कर रहा होता है। गेटो समझाता है कि गोजो की कर्स एनर्जी इतनी ज्यादा है कि प्रिजनर रेल्म को उसको पूरी तरह से सील करने में थोड़ा टाइम लग रहा है और जब तक ये प्रिजनर रेल्म उसे अच्छे से नहीं कैद कर लेता वो उसे इस जगह से हिला भी नहीं सकते हैं। अब माहितो को जैसे ही उस मेकामारू डिवाइस के बारे में पता चलता है तो वो अपने हाथों को लंबा कर कर उस डिवाइस को तोड़ देता है। और ये खबर मिलते ही कोकिची यूजी से कहता है, गुड न्यूज है, गोजो इतना ज्यादा ताकतवर है कि वो उस प्रिजनर रेल्म को उस जगह से हिला भी नहीं पा रहे हैं। यही सही मौका है, दुश्मनों को चारों तरफ से घेर लो। बैरियर सी के डीएक्टिवेट होते ही आसपास के स्टेशन से सभी लोग एक साथ उन पर हमला कर देंगे। और तभी उसे याद आता है कि मैमे ने बताया था कि टीम ननामी जेनिन शिबुया स्टेशन पर बैकअप के लिए खड़ी है। और अब बैरियर से बाहर निकलते ही यूजी को दिखाई देता है कि बहुत सारे ट्रांसफिगर्ड ह्यूमंस इंसानों पर हमला कर रहे हैं और अपनी स्पीड और ताकत का इस्तेमाल करके वो ट्रांसफिगर्ड ह्यूमंस की धुलाई करने लगता है और एक बड़ी सी बिल्डिंग के ऊपर चढ़कर जोर से चिल्लाता है, ननामी क्या आप इधर हो? गोजो सतारो सील हो चुका है। और अब ये सुनकर सभी लोग हैरान रह जाते हैं। ननामी उन सभी को बोलता है, प्लान चेंज हो चुका है, हमें यूजी से मिलना होगा। अगर गोजो सच में सील हो चुका है तो हम बहुत ही बड़ी मुसीबत में हैं। इसके बाद हम शिबुया स्टेशन पर देखते हैं जहां माहितो कहता है, उन लोगों को हमारे प्लान के बारे में पता चल चुका है, वो किसी भी वक्त यहाँ पर पहुंच सकते हैं। अब बताओ क्या करना चाहिए हमें? गेटो बोलता है कि वो यहाँ पर रहकर प्रिजनर रेल्म की रक्षा करेगा। चोजो कहता है कि वो यूजी और नोबारा को जान से मारकर अपने मरे हुए भाइयों का बदला पूरा करेगा। और उसकी ये बातें सुनकर जोगो बोलता है, मुझे नहीं पता तुम्हारा भाई कौन है, लेकिन तुम यूजी को तो नहीं मार सकते बेटा, तेरी औकात ही नहीं है, तेरे बस की नहीं है भाई, हमें उसे सुकूना में बदलना होगा। लेकिन चोजो उस पर ही भड़क जाता है और वो दोनों झगड़ा करने लगते हैं। माहितो उन दोनों के बीच में आकर कहता है, अरे मैं भी यूजी को मारना चाहता हूँ यार, और गोजो को सील करने के बाद अगर हमने सुकूना को जगा दिया तो हमारी जीत पक्की है भाई, तो क्या कहते हो यूजी को मार दिया जाए? इसके जवाब में जोगो कहता है, सुकूना हमारी तरह नहीं है, उसे जगाने के बाद ये भी हो सकता है कि वो हम सभी को मार डाले, लेकिन इतना पक्का है कि अगर वो हमारे साथ मिल जाए तो इससे पूरी दुनिया पर हमारा राज होगा। हम सभी इंसानों से बहुत अलग हैं, हम लोग मौत से नहीं डरते और अपने गोल्स को पूरा करने के लिए अपनी जान भी दे सकते हैं। सही बोलो तो हम ही असली इंसान हैं। तो चलो भाई क्यों ना एक गेम खेलें, अगर मैंने यूजी को पहले ढूंढ लिया तो मैं उसे जान से मार दूंगा, लेकिन अगर तुमने उसे पहले ढूंढ लिया तो तुम उसके अंदर के सुकूना को जगा देना। और माहितो और चोजो यूजी को पकड़ने के लिए भाग जाते हैं और उनके पीछे पीछे जोगो भी चला जाता है और मिमिको और ननामी को भी देखते हैं और वो किंजाको को बोलते हैं, तो जैसा कि हमने प्रॉमिस किया था तुम्हारी मदद करने के बदले हमें गेटो का शरीर वापस चाहिए, हम नहीं चाहते कि तुम जैसा कर्स गेटो के शरीर के साथ ऐसी हरकतें करे। जिसके जवाब में किंजाकू उसे कहता है, प्रॉमिस? कौन सा प्रॉमिस भाई, क्या तुम दोनों बेवकूफ हो? चुपचाप दफा हो जाओ यहाँ से, वरना तुम दोनों को मार डालूंगा अभी। और जाने से पहले वो दोनों कहती हैं, तुम इस चीज के लिए बहुत पछताओगे, लेकिन इस चीज से गेटो को कोई भी फर्क नहीं पड़ता। दूसरी तरफ ननामी की टीम यूजी के पास पहुंच जाती है और मैकामारू ननामी को पूरा प्लान बताता है, जिसे सुनकर ननामी उसे कहता है, आसपास के स्टेशन से उन पर हमला करना बिल्कुल सही रहेगा, लेकिन उसके लिए हमें पहले बैरियर को डीएक्टिवेट करना होगा, हमारे पास टाइम नहीं है, कुछ चीजें हैं जो सिर्फ मैं ही कर सकता हूँ, तो मुझे लगता है मुझे बैरियर से बाहर जाकर कियोताका से बात करनी होगी। तब तक तुम दोनों बैरियर सी को डीएक्टिवेट करो और इनो, अगर तुम्हें बाकी दोनों टीमें दिखाई दे तो उन्हें यहाँ की सिचुएशन के बारे में पूरा एक्सप्लेन करना और उनसे हेल्प मांगना, और हाँ इन दोनों का ध्यान रखना। ननामी के इन ऑर्डर्स को सुनकर इनो जोश से भर जाता है और उन दोनों को समझाता है कि अगर ये मिशन फेल हुआ तो दो चीजें होंगी। पहली, गोजो फैमिली अपनी ताकत को खो देगी क्योंकि सतारो गोजो अकेले ही अपनी फैमिली को सपोर्ट करता है और बिना पावर के गोजो फैमिली यूजी को उसके एग्जीक्यूशन से नहीं बचा पाएगी। और दूसरी चीज, जितने भी कर्स यूजर और कर्स्ड स्पिरिट्स गोजो के डर से छिपे हुए थे वो सभी के सभी एक साथ इंसानों पर हमला कर देंगे, यानी कि दोनों ही मामलों में हम हारने वाले हैं और इसी के साथ पूरे टोक्यो की आबादी खत्म हो जाएगी और सिर्फ कर्सिस का राज होगा। तो चलो मेरे साथियों, इस बैरियर को डीएक्टिवेट करते हैं और इसी के साथ इस सीरीज का तीसरा पार्ट यहीं पे खत्म हो जाता है। तो गाइस यही थी आज की वीडियो, और अगर आपको इसका अगला पार्ट चाहिए तो प्लीज नीचे कमेंट में मुझे जरूर बताना और गाइस प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो ठीक है गाइस, और मिलते हैं अगली वीडियो में।